जनता दल यूनाइटेड में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही सर्वमान्य नेता हैं, लेकिन राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर ललन सिंह कमान संभाल रहे हैं। अगर बात JDU के अंदर खेमे की करें तो काफ़ी हलचल पिछले दिनों देखने को मिली, जब राज्यसभा के लिए जनता दल यूनाइटेड की तरफ से खीरू महतो को आगे किया गया। चर्चा यह थी कि RCP सिंह की नाराजगी कहीं ना कहीं नीतीश कुमार पर भारी पड़ेगी, लेकिन RCP समर्थकों ने अब नाराजगी व्यक्त करना शुरू कर दिया है। तस्वीरें हमने कई दिखाई हैं और एक बार फिर से एक तस्वीर निकलकर सामने आ रही है। RCP सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए जाने को लेकर बातें कही जा रही हैं और अब नई तस्वीर निकलकर सामने आई है जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इसके जरिए RCP समर्थकों ने नीतीश कुमार जिंदाबाद, RCP सर जिंदाबाद, जनता दल यूनाइटेड जिंदाबाद किया है। तस्वीर में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ RCP सिंह है और लिखा है, हर युग में राम की ही परीक्षा क्यों। ये सवाल कहीं ना कहीं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से किया जा रहा है। एक तरफ जहां जनता दल यूनाइटेड में RCP समर्थक काफी नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं, वही खबर यह है कि JDU में भारी भगदड़ हो सकती है। लगातार इसकी संभावनाएं व्यक्त की जा रही है। इन संभावनाओं से कहीं ना कहीं इस बात पर चर्चा काफ़ी तेज हो गई है कि RCP सिंह JDU में बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष लंबे समय तक कार्य किए और संगठन में भी उनकी पकड़ काफ़ी थी, लेकिन अंत मौके पर जब RCP सिंह केंद्रीय मंत्री बने, उस दरमियान उन्हें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटाया गया और ललन सिंह की वापसी हुई। तब से RCP की कमान JDU के अंदर कमजोर पड़ती हुई दिखाई दे रही है। और एक बार फिर से जो ताज़ा तस्वीरें निकलकर सामने आई हैं, जिसमें स्पष्ट तौर पे ये बातें देखी जा रही हैं कि RCP समर्थकों ने RCP सिंह को कहीं ना कहीं सर्वमान्य नेता माना है और ललन सिंह को तमाम पोस्टर बैनर से आउट कर दिया है। RCP सिंह केंद्रीय मंत्री हैं, लेकिन आने वाले दिनों में उनका कार्यकाल खत्म हो जाएगा और इस बात पर चर्चा लगातार हो रही है। ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी यानी जनता दल यूनाइटेड में बड़े भगदड़ के संकेत है। हो सकता है RCP अपने समर्थकों के साथ किसी अन्य दलों की तरफ रुख करे या नई पार्टी की नींव बना दी जाए।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।